शाहपूर पुलिस ने मुबाइल फोन की लूट करने वाले दो अभियुक्तों को गिरिफतार किया है जिसके समन्द में S.P.C.T. कृष्ट कुमार विश्णोई ने पुलिस लाइन के वाइट हाउस सभागार में प्रेस वारता करते हुए बताया कि मुक्बिर की सूजना पर दो अभियुक्तों को बॉलिया रेलवे कालूनी एनी रेलवे गल्स इंटर कालेज के पास से गिरिफतार किया गया है जिसके पहचान निशु पासवान, पुत्र परदीपासवान, निवासी माधोपूर, थाना तिवारेपूर, जनपत गोरकपूर, दूसरा विजै कुमार गोड, पुत्र मोती गोड, निवासी सुरजकुन, थाना तिवारेपूर, जनपत गोरकपूर के रूप में हुई है जिसके पास से लूट के 9200 रुपे नगद, पांच मोबाइल, एक मोटर साइकिल, एक देशी तमंचा, एक जिन्दा कार्तूस बरामत किया गया है S.P.C.T. ने बताया कि दोनों अवयुक्तों के उपर थाने में मुकद्मा दर्श कर जेल पेज दिया गया है ग्रिफतार करने वाले पुलिस टीम में शाहपूर्थाना परभारी रणधीर कुमार मिश्रा, उपनरिच्छक रामानुच सिंग यादव, हिमानशु यादव, कांस्टेबल अजै परताब चोधरी, चंदन कुमार चोहान, विजै कुमार मौरिया, आमरित लाल शामिल रहे इस समन्द में गुरकपूर नियूस से बात करते हुए S.P.C.T. कृषकुमार विश्रावी ने कहा जनपद गौरकपूर के थाना शापूर अंतरगत एक ऐसा मसला सामने आया, जिसमें एक विने कुमार साहू, जो कस्टम सप्रिटेंडनेंट है, उन्होंने सुझना दी कि वो बस टेशन से रेलोए स्टेशन की तरफ कल प्राते तीन बजे जा रहे थे, उसी टाइम उनका ए इडेंटिफाई किये गए और उन फोटो को आइडेंटिफाई करने पर पतारशी सुड़ा ग्रसी की गई, जिनका जो ठाने में पहले एक और मुगदमा जिसमें चैन स्नेचिंग में वांची थे वो, तो इसके बाद में धर पकड़ की गई, एवं दो बदमासों को गिरफ हैं पहले से और इनके पास से एक तमंचा, एक मोटर साइकल, मोबाइल फोन और 9200 रुपे पुरानी चैन स्नेचिंग की लूट के जो पैसे मिले थे वो, और जो कस्टम सुपरेंट साब से जो मोबाइल चीना गया था, वो भी बरामत किया गया है, यह तमंचा अब इतक पत झाल